नमस्कर दोस्तों फिर से एक बार मैं नरिश महानन्द आपका लाइफ सो में स्वागत करता हूं और आज का जो विसे है दोस्तों वो है कि इसाई लोग यानि कि मसीही लोग अदरकाश्ट से शादी कर सकते हैं कि नहीं हिंदू से शादी कर सकते हैं कि नहीं जैन से शादी कर सकते हैं कि नहीं या फिर मुस्लिम से शादी कर सकते हैं कि नहीं इस प्रकार से सिख से शादी कर सकते हैं कि नहीं मन्दब ये अदर अदर रिलिजिन से शादी कर सकते हैं कि नहीं अलग धर्म को मानने वाले लोगों से शादी कर सकते हैं कि नहीं मसीही लोग इस विशे पर आज हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तो हम आज देखते हैं कि आजकल जो है एक आम बात हो चुकी है कि एक व्यक्ति किसी भी धर्म के लोगों से शादी कर सकता है जो लड़की है वो किसी धर्म की लड़की से भी शादी कर सकती है जो लड़का है वो भी किसी धर्म के लड़की से शादी कर सकता है इस प्रकार से मतलब कोई भी आज एक दूसर से शादी कर सकते हैं आम बात हो चुका है और ज़्यादतर हम common देखते हैं और ये बात पहले नहीं हो पाती थी, क्योंकि अधर काश्ट में शादी करना, अधर धरम में शादी करना, ये बहुत मुस्किल था और मना ही था, उनके समाज में, उनके संस्था में, उनके रिती रिवाजों में, इस परकार से. और हाँ दोस्तों, आज कानून भी इसके खिलाफ नहीं है, आप किसी भी धर्म के लड़की-लड़का से शादी कर सकते हैं, कानून भी आपका साथ देता है, बस आपकी मेच्वर्टी होनी चाहिए, आपका जो है 18 साल उमर होना चाहिए, और इस परकार से, मतलब आप मेच्व के यानि कि अलग धर्म के लड़का या लड़की से शादी बिलकुल भी नहीं कर सकते हैं, और आज भी कड़ा नियम है कहीं न कहीं, इस परकार से नहीं तो उन्हें सजा मिलता है, या उन्हें समाज से निकाल दिया जाता है, उनका हुक का पानी बंद कर दिया जाता है, और बहुत सारे इस प्रकार से उनके कानून और नियम होते हैं लेकिन दोस्तो हमें ये पता करना है कि क्या इसाई भाई बहन या मसीही लोग किसी अधर काश्ट से या अलग धर्म के लोगों से शादी कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं उनके लड़के और उनके लड़कियों से शादी कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं तो ये बात हमें कौन बताएगा? ये बात हमें कौन बताएगा? कोई फादर, चर्च का, या कोई पाश्टर, या फिर कोई बड़े बुजुर्ग नहीं हमें ये लोग नहीं बताएंगे लेकिन हमें कौन बताएगा हमें परमिश्वर का वचन यानि कि Bible हमें वो मार्ग बताएगा और वो सत्य की राह पर चलाएगा उस सत्य को बताएगा जो हमें मानना चाहिए कि हमें क्या करना चाहिए ऐसा situation में इस प्रकार से हमें Bible कि अन्य जाती के साथ मेल करना मेल जोल करना या उनके साथ रिष्टा जोड़ना कि विसे में बाइबिल हमें क्या सिखाती है क्या समझाती है क्या बाइबिल हमें इसका आदेश देती है क्या हमें यह आग्या है आए हम देखते हैं बाइबिल से निकालेंगे नए नियम की और हमें किस चीज के औरहीं सारा कर रहा है हम यहाँ पर पढ़ते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है अविश्वासियों के साथ असमान जुए में ना जुतो क्योंकि धार्मिकता और अधर्म का क्या मेल जोल जो अविश्वासी है वो अन्य जाती है और इसमें बोला जारहा है की धार्मिक्ता और अधर्मका विश्वासियों को धार्म्यक्ता कहा जा रहा है और अधर्मकाया किया मेलचु और उसके दॉटी और अंधकार की संगति क्या संगति यानि कि यह पूछ भी रहे सवाल और उसको बताया भी जारा इशारा कि सोर है हमें यह देखना है कि देखे जोती के संतान और अंधकार की संतान को कोई जरुरत नहीं है मेल जोल करने का और मेल भी नहीं हो सकता जब अंधेरे में रोशनी आता है तो अंधेरा रहता है क्या तो मेल नहीं हो सकता जोती और अंधकार का मेल नहीं हो सकता और मसी और बनिया के साथ क्या लगाओ फिर उसके बाद या विस्वासी के साथ अविस्वासी का क्या नाता देखिए हर एक वचन हमें यहाँ पे दूर रहने के आदेश दे रहा है मेल जोल करने का आदेश नहीं दे रहा है और मूर्तियों के साथ परमेश्वर के मंदिर का क्या संबंद क्योंकि हम तो जीवते परमेश्वर के मंदिर हैं जैसा परमेश्वर ने कहा है मैं उनमें बसूंगा और उनमें चला फिरा करूंगा और मैं उनका परमेश्वर होंगा और वे मेरे लोग होंगे इसलिए प्रभु कहता है, उनके बीच में से निकलो और अलग रहो, उनके साथ मेल जोल ना करो, और अशुद्ध वस्तू को मच्च वो, तो मैं तुम्हें ग्रहन करूंगा, उन्हें असुद्ध वस्तू कहा गया है, और मैं तुम्हारा पिता हूंगा और तुम मेरे बेटे और बेतियां होंगे यह शर्व शक्तिमान प्रभू परमिश्वर का वचन हैं तो यहां पे साफ साफ वचन कहता है कि अन्यजातियों के साथ ना ही मेल जोल करो और ना ही उनकी संगती करो ना ही उनकी सी चाल चलो है ना और इस प्रकार से हमें उनके साथ रिस्ता कायम करने के भी मना कर रहा है परमिश्वर कवचन साफ साफ मना कर रहा है लेकिन आप लोग कहेंगे जितने भी हमारे मसीभ भाइबहन हैं उन लोग बोलेंगे इस बात को बोलेंगे कि हमारा तो ज्यादा तर लब मेरेज होता है आज हर एक धर्मों में लब मेरेज होता ही है धर्मों की ब धर्म से love marriage हो गया है अलग धर्म का वेक्ति है लड़का है या लड़की है तब हम कैसे करें क्या situation रहेगा उतना समय क्या हमारे पास एक शर्त रहेगा वहां पर एक शर्त यह है कि अगर आप उनसे प्यार करते हैं सच्छा प्यार करते हैं और शादी करना चाहते हैं घर बसान नहीं होना चाहिए आपका जो पॉलुस कहता है कि मैं दोड़ से हमें कोई वंचित नहीं करना चाहिए और वो मुकुट के लिए दोड़ता है तो दोड़ से हमें कौन वंचित करेगा शातान और हम दोड़ किस चीज के लिए रहे हैं अनंत जीवन स्वर्गिये मुकुट उ आप इस संसारिक जीवन के लिए तबाह ना करें, और अगर आपको उनसे प्यार है, शादी करना चाहते हैं, है न, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, उन्हें एक बाद बता देना चाहता हूं, कि वचन कहता है कि उन्हें परिवर्तन करो, परमीश्वर के वचन से विश् असी बनाओ, उन्हें सच्चाई बताओ, जिस प्रकार से आप सच्चाई जानते हैं, प्रभुईश्य मसी आपके लिए इस प्रुथी में, इस जगत में, जन में लिया, हमारे पापों के लिए मारा गया, गारा गया, और मिर्तिकों में से जी उठा, ये इस पर क्या तुम बिश्वास करते हो, वो सारी बाते उनको बताओ, और वो सच्चाई को ग्राण करेंगे, और जब तक वो प्रभु को ग्राण ना करें, तब तक उनके साथ परमेश्वर का वार्तलाब करो, और परमेश्वर की सच्चाई बताते रहो, और इस प्रकार से वो तुमारी बातो दोस्तों मैंने ये बात को इसलिए मैंने आपको बताया कि अगर आप किसी अन्यजाती से शादी करते हैं तो परमिश्वर तो नाराज होता ही होता है लेकिन आपका आत्मीक जिवन है वो भी बरबाद हो जाएगा क्यूंकि उसके अंदर सहंसिलता नहीं होगी, उसके अंदर नमरदीन भावन नहीं होगा, परमिष्व का वचन नहीं होगा और उसके अंदर विश्वास नहीं होगा, सबसे बड़ी बात है कि मसी जीवन में विश्वास की बहुत जादा आशकता पड़ती है जब आपके जीवन में समस्य आने लगता है तो तो ये जो विश्वास है ये आपके पतनी ये पती में रहना जर्री है मसी भाई बैनों से मैं बोल रहा हूँ और ये अन्य जातियों में ऐसा विश्वास नहीं होता है लेकिन आप उसको प्रभु में ला लिये हैं प्रभु का वच्छन सुनाते हैं आपके पास टाइम प्रियेड रहता है एक साल दो साल शादी करने का अगर हो गया है तो हाँ भाग के शादी कर रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास कोई आप्शन नहीं है हाँ अगर अरेंज मेरेज हो रहा है लव मेरेज हो चुका है और अरेंज मेरेज हो रहा है उसमें अब फोकट का कहां दे रहा है उसको भी तो वो आनंत जीवन का मुकुट मिलेगा और वो सत्य को जानेगा और परमीश्वर का पुत्र कहलाएगा तो हमें अगर शादी करना है किसी अन्यजाती भाई बहनों से तो हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहली बात हमें सच्चाई बताना पड़ेगा परमिश्वर का वचन बताना पढ़ेगा और वो ग्रहन करेगा उस सच्चाई को और वो एक विश्वासी बन जाएगा वो एक मसी बन जाएगा और वो आपको मसी जीवन में जीने का साथ देगा दोनों मसी जीवन में जी सकते हैं और दोनों विश्वास में परिपकव हो सकते हैं और हर एक परिशानी से निजात पा सकते हैं मुक्ती पा सकते हैं और परमिश्वर ऐसे जोड़े को और आशिस देता है तो इस प्रकार से आप शादी कर सकते हैं दोस्तों मैंने ये बात को इसलिए मैंने आपको बताया कि अगर आप किसी अन्य जाती से शाधी करते हैं तो परमिश्वर तो नाराज होता ही ये होता है लेकिन आपका आत्मीक जिवन है वो भी बर्बाद हो जाएगा क्योंकि उसके अंदर सहन सिलता नहीं होगी उसके अंदर नम्रदीन भावना नहीं होगा परमिश्व का वचन नहीं होगा और उसके अंदर विश्वास नहीं होगा सबसे बड़ी बात है कि मसी जीवन में विश्वास की बहुत जादा आशकता पड़ती है जब आपके जीवन में समस्य आने लगता है तो तो ये जो विश्वास है ये आपके पतनी या पती में रहना जर्री है मसी भाई बैनों से मैं बोल रहा हूँ और ये अन्य जातियों में ऐसा विश्वास नहीं होता है लेकिन आप उसको प्रभु में ला लिये हैं प्रभु का वचन सुनाते हैं आपके पास टाइम परियेड रहता है एक साल दो साल शादी करने का अगर हो गया है तो हाँ भाग के शादी कर रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास कोई आप्शन नहीं है अगर अरेंज marriage हो रहा है है अरेंज marriage हो रहा है उसमें LOVE and arrange हो रहा है तो आप उसमें उसको परमिश्वार का वचन सुना कर बता करके जता सकते हैं जब क्योंकि अगला वेक्ती तुमारे साथ जीवन साथ ही बन रहा है मरत्य दं तक वादे और कसमें खाएगा और वो तुमा वहारे साथ अनन्त जीवन के उस रहा पर चलने के लिए साथ क्यों नहीं देगा अब फोकट का कहां दे रहा है उसको भी तो वह अनन्त जीवन का मुकुट मिलेगा और वो सत्य को जानेगा और परमिश्वर का पुत्र कहलाएगा तो हमें अगर शादी करना है किसी अन्यजाती भाई बहनों से तो हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहली बात हमें सच्चाई बताना पड़ेगा परमिश्वर का वचन बताना पड़ेगा और वो ग्रहन करेगा उस सच्चाई को और वो एक विश्वासी बन जाएगा वो एक म मसी जीवन में जीने का साथ देगा, दोनों मसी जीवन में जी सकते हैं, और दोनों विश्वास में परिपकव हो सकते हैं, और हर एक परिशानी से निजात पा सकते हैं, मुक्ती पा सकते हैं, और परमिश्वर ऐसे जोड़े को और आशिस देता है, तो इस प्रकार से आप और अपने जीवन को और बहतर बनाने के लिए हमारे वीडियो को दिन और राट देखते रहें और परके वचन को और सीखें हमारे ने वीडियो आएंगे और हमारा चैनल को आप लोगों को बता सकते हैं और आपके मुँ से आपके जिबान से लाइफ शो का प्रचार होगा यानि कि आप परमिश्वर के वचन को सत्ते को दूसरे को बता रहे हैं दोस्तो हमारा वेबसाइट है आप हमारे वेबसाइट में जा सकते हैं www.liveshow.co.in है और उस वेबसाइट में जा करके आप ऑनलाइन बाइबल क्लास कर सकते हैं और इस प्रकार से आप तीन साल का डिगरी बाइबल ट्रेनिंग कोर्स भी बाइबल कॉलेज में आ करके हमारे पास कर सकते हैं और हमारे पास बोडिंग स्कूल भी है पहली क्लास से बार्यो क्लास तक का आप उसमें बोडिंग स्कूल आपने बच्चों को भेज सकते हैं परमिश्वर की शिक्षा के अनुसार वो पलेंगे बढ़ेंगे और उस प्रकार से परमिश्वर के ज्यान प्राप्त करेंगे और आने वाले समय में हमारे पर प्रोजेक्ट है जो कि नर्सिंग कॉलेज बन रहे हैं और उसमें बहुत सारे मसी भाइबहनों को आने का मौका म हमारे साथ जूड करके परमिश्वर की महिमा कर सकते हैं हमारे help group में जूड करके क्योंकि दोस्तों हमारा help group जो है वचन के अनुसार जैसे कि प्रभुईश्वर मैंसे ने का है जब मैं भूखा था मैं नंगा था मैं प्यासा था मैं hospital मैं मारीज था मैं मानला बीमार पड़ चाहते हैं तो स्वएच्छा अनुसार आप हमें हर महने का डोनेशन हमारे अकॉंड नमबर में आप सेंड कर सकते हैं स्वएच्छा अनुसार सौ रुपय से शुरुवात करें और अपने जीवन को परमेश्वर के अनुसार ढाले की क्यों वचन में लिखा है जो गरीबों और अनाथों को देता है वो मुझे देता है तो प्रभुष मैंसी बोलते हैं जो उनकी सेवा करता है इन चोटे में से चोटे में से चोटे में से चोटे लोगों के साथ जो करता है वो मेरे साथ करता है जहां तेरा धन होगा वहां तेरा मन होगा स्वर्ग में धन का ज्यान सीख सकते हैं जबकि मैं अगले महने फरवरी को 14-15 को सेक्टर 24 चंडिगड में आ रहा हूं इंद्रा हॉलिडे में आप वहां पे आ सकते हैं रेज़्टरी करवा सकते हैं अपना और ये दो दिन का जो मिटिंग है इसमें कॉन्फरेंस मिटिंग जो है ये नौर्थ इंडिया Bible Preacher Lectureship के तरब से हो रहा है और वहां पे आप आगर के परमिश्वर के वचन को सुन सकते हैं आप सभी को आमंत्रित है और वहां पे भोजन का भी सुधा है रहने और सोने का भी इंतिजाम किया गया है आप सभी आगर के परमिश्वर के वचन में सामिल हो सकते हैं दोस्तों मैं स्क्रिन पे सारे डीटेल डाल दिया हैं और आप contact कर सकते हैं और अगले महने मिलने के लिए मुझसे आ सकते हैं इसी प्रकार से हमारे बचन को सुनते रहे हमारे चैनल को subscribe करें और share करें like करें और comments करें और परमिश्वर के साथ कारे करने के लिए हमारे साथ जुड़े और परमिश्वर की महिमा करें और नए-ने वीडियो के साथ हम मिलते रहेंगे तब तक के लिए हम आप से अलविदा लेना चाहते हैं परमिश्वर आप सभी को आशिस दे नमस्कार गुड़ बाई